ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
मेरे विचार से अगर इस पीरियड में कोई दूसरी सरकार होती तो क्या पाकिस्तान, क्या चाइना पीछे हट जाता?
हम्म हम्म हम्म।
नहीं हटता, नहीं हटता।
नहीं, चीन तो पीछे नहीं हटा वैसे।
जैसे भी जो भी है, मेरी सरकार की वजह से ही मान लो है।
नहीं नहीं, चीन तो पीछे नहीं हटा, खैर वो आप रहने, हाँ, चीन तो बिल्कुल बड़ा हुआ है, अंदर ही घुसा हुआ है, वो पीछे नहीं हटा।
जो आदमी करने वाले थे उनको सफलता मिली है और जो नहीं करने वाले थे उनको सफलता नहीं मिली है।
हाँ, तो मतलब रोजगार, बेरोजगारी लोग अपनी अपनी आलस, आलस की वजह से है, सरकार का कुछ लेन देन नहीं।
हाँ, आलस की वजह से करें, सरकार की कोई शिकायत नहीं है।
अच्छा अच्छा,
महंगाई जब आबादी बढ़ेगी तो महंगाई बढ़ती रहेगी।
ठीक।
पाँच सौ वर्ष हो गए हमारा जो है तो मंदिर अयोध्या जी का मंदिर था, पाँच सौ वर्ष से पड़ा हुआ था मामला।
हम अभी palia vidhan sabha, lakhimpur kheri ज़िले की palia vidhan sabha में हैं। यहाँ हम नेपाल के बॉर्डर से लगभग सिर्फ आधा किलोमीटर दूर है चंदन चौकी मंडी। यहाँ का एक बड़ा रंग बिरंगा बाज़ार है। नेपाल के बहुत सारे लोग इस बाज़ार में आते हैं आ, अपनी रोज़मर्रा की चीज़ें ख़रीदने के लिए। आ, आप लोग कभी दुधवा नेशनल पार्क आएँ तो ज़रूर ये चंदन चौकी मंडी तक ज़रूर आए एक बार। अभी हम कुछ यहाँ पर आ, यहाँ के बाज़ार मंडल के लोग हैं जो बाज़ार को चलाते हैं, उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि कैसा रहा, क्या उनको लग रहा है इस बार के चुनाव का। आइए।
हम साहब नागरलाल गुप्ता हमारा नाम है और हम BJP के ही आदमी हैं।
अच्छा, जी जी जी।
किसी को छोड़ दें BJP में, वोट उसी को जाना है।
वो गुप्ता जी वो तो कहते हैं ना कि मतलब बनियों की वोट कहीं नहीं हिलती है, तो इसलिए हाँ।
हम जो ना दे तब भी कहिए कि बनी एक वोट हमें मिली। माहौल कुल मिला के ठीक है और पक्ष विपक्ष तो हर जगह होता है और सीट तो साहनी जी की निकल जाएगी।
हम्म जी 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 जी, जाने जाएगी, निकल जाएगी। तो क्या बताइए जी, क्या स्थिति है अभी चुनाव में? कन्हैया लाल जी, आप तो यहाँ व्यापार मंडल के अध्यक्ष हैं, आपको तो बाजार की तो खबर रहती है आपको।
फिलहाल तो अपने यहाँ ठीक है, भाजपा की सीट निकलेगी।
हम्म, ठीक है, मतलब भाजपा की सीट निकल रही है। ज़रा बताइए आप लोग, जैसे आप तो खैर कह रहे हैं कि भाई एक तरफा, मतलब आपका वोट तो कहीं जाएगा नहीं, है ना, तो लेकिन वैसे अब इस कार्यकाल में पाँच साल में आपको क्या लगता है काम कैसा रहा है सरकार का?
सरकार काम इतना बढ़िया रहा, जो हमारे बाबा बाप होते वही कहते हमारे पीरियड में कभी ऐसा नहीं हुआ।
हम्म, अच्छा, जैसे कि क्या आपको अच्छा लगा?
जैसे हमको सब मेन चीज़ सुरक्षा,
सुरक्षा।
वो तो हमें देनी देनी है, कमाएंगे अपना अपना खाएंगे, लेकिन सुरक्षा जो मिल रही है उससे हम सुरक्षित हैं।
हम्म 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 हम्म,
सबसे बड़ी चीज़ यही मिली है, सुरक्षा मिली है।
सुरक्षा मिली आपको, ठीक है।
और तो नाना प्रकार के काम है, उनसे कहने से क्या फ़ायदा है, लेकिन मेन चीज़ है सुरक्षा।
हम्म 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 हम्म।
तो जो सुरक्षा मिली है उसके हम माननीय योगी जी और मोदी जी के और साहनी जी के आभारी हैं।
हम्म हम्म।
ऐसी सुरक्षा मिलते रहे।
सुरक्षा से मतलब क्या है आपका?
सुरक्षा से हम, हमारे यहाँ जंगल है,
हम्म
गुंडागर्दी
हम यहाँ पलिया मोटरसाइकिल जाते थे, रास्ते में तीन जगह लूटते थे।
हम्म। अच्छा।
और जब से योगी जी की सरकार आई है तब से लूटने तो छोड़ो, वो लूटने वाले ढूंढे नहीं मिलते हैं ही कहाँ।
अच्छा अच्छा, यही सुरक्षा।
यही सुरक्षा है।
साहब आपका नाम?
श्याम कुमार त्रिवेदी कहते हैं।
त्रिवेदी जी, आपको कैसी लगी सरकार पाँच?
बहुत हम तो समझ लीजिए जन्म से ही BJP के कार्यकर्ता रहे, बुढ़ा हो गया हूँ और हमने अपने कार्यकाल में मतलब कार्यकर्ता उसमें हमने कई मंत्री हमने बनाए, राम कुमार वर्मा जैसे दिग्गज मंत्री रहे।
ठीक है। अच्छा। हम्म
और किसी ज़माने में यहाँ BJP नहीं थी, शुरुआत मैंने जब उस समय की थी।
हम्म। अच्छा, एक चीज़ बताइए, क्योंकि हम तो हर जगह घूमते हैं, कई लोगों से बात हुई है, तो जैसे आप लोग बता रहे हैं ख़ास करके जो शहरी व्यापारी है वो तो थोड़ी तारीफ़ आपकी तरह कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे और लोग कह रहे हैं कि बेरोज़गारी की अक्सर बात कर रहे हैं और महंगाई की लोग बहुत बात कर रहे हैं। तो आप लोग तो व्यापारी भी हैं, आप तो व्यापार मंडल के अध्यक्ष हैं, आप लोग, आपको क्या लगता है जो लॉकडाउन रहा या जीएसटी रही और उससे पहले नोटबंदी रही, ये इन सारी चीज़ों से क्या असर रहा है यहाँ व्यापार पर और मतलब व्यवसाय पर कैसा असर?
जाओ जाओ,
स्टार्टिंग में तो कुछ थोड़ी दिक्कतें आती हैं, प्रॉब्लम आती हैं, लेकिन बाद में सब सुधार हुआ उसका और ऐसा कुछ नहीं हुआ जिसे कि अब अगर हमारे पास काला धन है तो हमें तो दिक्कत होगी होगी, ठीक है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म
लेकिन जो माननीय मोदी जी ने, योगी जी ने किया है, बहुत सोच समझ के कदम उठाया है इसमें है और अब सब ठीक है इस टाइम पर।
हम्म हम्म। ना, काला धन खत्म हो गया है।
ख़त्म हो गया या नहीं हुआ वो तो बात की बात है,
जिनके जहाँ जिनके पास था
हाँ।
लेकिन जो उन्होंने स्कीम रखी अपनी, जो किया नोटबंदी के टाइम पे, वो ठीक ही किया है।
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म
लेकिन अब चक्कर ये है कि अब सब व्यापारी तो खुश नहीं हो सकते हैं।
हम्म, नहीं, क्योंकि वही हम पूछ रहे हैं कि छोटा व्यापारी काफ़ी तो हमको मिला है, तो आप तो व्यापार मंडल के अध्यक्ष हैं, जो हमको थोड़ा बोलता है, काफ़ी नाराज़गी में बोलता है, कई बार कहता है कैमरा बंद करो तब बताएंगे।
जी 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 जी
<laughs> तो हम ये भी बता रहे हैं आपको, हाँ, कैमरे पर तो बोल देंगे भाजपा, लेकिन कैमरा बंद करो तो बताएंगे। दिल में टीस बहुत है। नोटबंदी और फिर जीएसटी और फिर लॉकडाउन, तो कह रहे हैं कि वो रिकवरी के जो पैक कुछ सरकार से मदद मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल रही है।
जी जी
वो क्या?
हाँ, वो दिक्कत हुई थोड़ी, व्यापारी को उस टाइम दिक्कत हुई, लेकिन जो भी दिक्कत रही है, लेकिन हम लोग सुरक्षित हैं और सारी व्यवस्थाएं ठीक हैं, गुंडागर्दी भ्रष्टाचार ख़त्म है इस भाजपा सरकार में।
हाँ, वो बताए। हम्म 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 हम्म। तो आप सुरक्षा से खुश हैं, मुख्य रूप से सुरक्षा आपके लिए।
बिल्कुल,
मुख्य रूप हम लोग
व्यापारी आदमी को सुरक्षा ही सबसे।
हमारी देश की सुरक्षा है,
अपना कमा।
हाँ
हमारी सुरक्षा है।
अच्छा, इसके अलावा देश हित के काम हुए काफ़ी, देश हित के भी काम किए काफ़ी।
अगर देश की सुरक्षा नहीं है तो हमारी सुरक्षा कहाँ होगी?
हाँ हाँ।
जब देश की सुरक्षा नहीं होगी, फिलहाल मेरे विचार से अगर इस पीरियड में कोई दूसरी सरकार होती तो क्या पाकिस्तान, क्या चाइना पीछे हट जाता?
हम्म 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 हम्म।
नहीं हटता, नहीं हटता।
नहीं, चीन तो पीछे नहीं हटा वैसे।
जैसे भी जो भी है, modi sarkar की वजह से ही मान लो है।
नहीं नहीं, चीन तो पीछे नहीं हटा, खैर वो आप रहन, हाँ, चीन तो बिल्कुल बड़ा हुआ है, अंदर ही घुसा हुआ है, वो पीछे नहीं हटा।
तो फिलहाल बहुत ए, हमारे भाजपा ने बहुत अच्छा कार्य किया है और कर रही है और करेगी भी।
हाँ। हम्म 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 हम्म।
लेकिन थोड़ी बहुत तो त्रुटियाँ रहती है। हमारे परिवार में बीस सदस्य हैं,
हम्म, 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 सब साथ हैं आपके, सब साथ हैं वहाँ के, बहुत खूब।
सब साथ हैं, ऐसा नहीं।
आप ये बताइए, एक बहुत बड़ा वायदा ये इस बार सरकार ने किया था पिछली बार कि आ, आ, इन्होंने कहा था कि भाई इस बार रोज़गार और न्यूनतम समर्थन मूल्य दोनों चीज़ें, रोज़गार वहीं मिलेगा जहाँ पर लोग रहते हैं, न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलेगा। उसमें क्या सरकार सफल रही है?
देखो, जो आदमी करने वाले थे उनको सफलता मिली है और जो नहीं करने वाले थे उनको सफलता नहीं मिली है।
हाँ, तो मतलब रोजगार, बेरोजगारी लोग अपनी अपनी आलस, आलस की वजह से है, सरकार का कुछ लेन देन है।
हाँ, आलस के, हाँ, आलस की वजह से करें, सरकार की कोई शिकायत नहीं है।
अच्छा अच्छा,
यहाँ तो हमारे यहाँ परियोजना खुली है, तो परियोजना के माध्यम से अनुसूचित जनजाति को फ्री सारी चीज़ें मिलती थी, वो आज भी कुछ मिल रही हैं और वो भी बगावत करें तो उसके लिए तो कोई मर्ज है नहीं, दवाई है नहीं।
हम्म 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 हम्म
तो इनको देखा जाए, देखो इन्होंने का, कॉलोनी यहाँ कहते हैं जो मकान दिया है वो खेतों में बनवा
हम्म।
गोरेला टायर रही है शेरनी बनी के अब गोरेला बंदे अब शेरनी बनी के फिर मुड़ वही गाड़ी ना मुड़
दिया, नल उनके घर लगा है, टंकी उनके घर लगी है, बत्ती इन्होंने फ्री दी है, सिलेंडर इन्होंने फ्री दिया है।
मुड़ वही ज़रूर गाड़ी।
सिलेंडर तो बेचारे बोल रहे हैं बहुत महंगा हो गया, कोई नहीं भर पा रहा है साहब।
महंगाई को मह, हाँ, महंगाई को महंगाई को ना आप रोक पाएंगे ना हम रोक पाएंगे।
<laughs> तो वो तो सब बोल रहे हैं, हजार रुपए का बोल रहे हैं हो गया सिलेंडर। हाँ हाँ,
महंगाई जब आबादी बढ़ेगी तो महंगाई बढ़ती रहेगी, महंगाई को नहीं रोक पाएंगे किसी भी सरकार आए। लेकिन उन्होंने जितना किया, महीने में दो मरतबा राशन दिया, बिजली बिजली का कनेक्शन इन्होंने फ्री दे दिया, सिलेंडर इन्होंने फ्री दे दिया, मैं चूल्हे गाल पाँच सौ
हम्म हम्म।
किसान निधि फ्री।
रुपये।
नहीं नहीं, लेकिन देखिए ना, बहुत सारे लोग आप कह रहे हैं सिलेंडर तो हम पता करके आ रहे हैं, ये तो हम गांव-गांव जाते हैं, महिलाओं से बात करते हैं, बहुत सारी महिलाएं जो थोड़ा गरीब परिवारों से हैं वो सिलेंडर पर आई थी लेकिन अब वापस मिट्टी के चूल्हे पर आ गई हैं। वो कह रही हैं कि मतलब सिलेंडर इतना महंगा कर दिया और वो सब्सिडी नहीं आ रही है उनकी अकाउंट में।
हाँ, तो अब एक चीज़ बताएं आपसे, आपका बेटा है, आप शादी एक मरतबा करोगे, कमाओ खाओ रोजगार अपना पकड़ो, ये तुम पे डिपेंड है।
हाँ हाँ, हम्म,
सिलेंडर उन्होंने दे दिया आपको, लाइसेंस दे दिया, बंदूक का लाइसेंस दिया, कारतूस दे दिया, फिर कौन कारतूस समय दे हुआ है, कहाँ जीवन भर देते रहेंगे?
अच्छा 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 अच्छा, चलिए, तो आप कह रहे हैं सिलेंडर दे दिया, गैस महंगी हो गई, तो वो तो अब उन्हीं की गलती है।
वो तो हाँ, वो तो उन्हीं गलती, हमारी गलती है जो हम उसको चला नहीं पा रहे हैं, ले नहीं पा रहे हैं।
ठीक ठीक है, ठीक है, चलिए। तो जी अब आप ये बताइए, दो हज़ार सत्रह में भी हम घूमे थे यूपी, तब अंदर ही अंदर एक आंधी तूफान नजर आ रहा था, ठीक है, भगवा तूफान नजर आ रहा था।
जी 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 हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
इस बार हवा की रफ्तार थोड़ी सी कमजोर लग रही है पिछली बार के मुकाबले।
उसका कारण है, उसका
जी
ये सच बता रहा, आप बताइए, है कि नहीं?
हाँ उसका कारण है,
सच्चाई है, बस ये सच्चाई है।
सच्चाई है। हाँ हाँ,
नहीं सच्चाई का एक कारण है <clears throat> कि एक जो BJP के का, कार्यकर्ता हैं या BJP के वोटर हैं वो ज़्यादातर हिंदू समाज से आते हैं।
हम्म
जात कोई भी हो, जात तो ये नेता लोग बांट देते हैं अपने फायदे के लिए, और इनके अंदर सहनशीलता है जो ये उबाल नहीं भरते हैं।
हम्म हम्म
अन्य पार्टियां हैं, चाहे कांग्रेस ले लो, चाहे बसपा ले लो, चाहे सपा ले लो, इनके जो कार्यकर्ता या वोटर हैं, इनके अंदर एक उबाल है।
नहीं, जैसे अब हिंदुओं की बात कर रहे हैं तो इस बार वही हम आपको बोल रहे हैं, पिछली बार तो भारी संख्या में हर जा, जाति का इंसान कमल की तरफ नज़र डाल रहा था, ठीक है।
हाँ जी, हाँ
इस बार जैसे पश्चिम uttar pradesh में हम देखें जाट, यहाँ तक कि गुजर भी जो मतलब पूरी तरह से भाजपा के साथ खड़े होते थे, जाट तो मतलब 2013 में दंगा हुआ उसके बाद तो पूरी तरह से भाजपा है, इस बार सब टूटे हुए नज़र आ रहे थे, खिलाफ नज़र आ रहे थे।
जी जी हाँ जी, हाँ जी हाँ जी, हाँ जी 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 जी
इधर भी हम कई सारे अन्य पिछड़े वर्ग के कई सारे समाज के जैसे लोग इधर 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 बटे हैं।
जी
उस बार इस बार वो कह रहे हैं कि महंगाई के नाम पर वोट देंगे, धर्म के नाम पर नहीं देंगे।
जी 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 वो नहीं कह रहे हैं।
तो इस हम्म
ये जो इलेक्शन लड़ने आते हैं या अन्य पार्टियां हैं, वो हमेशा एक दूसरे का विरोध करती हैं, उन्हीं उन्हीं को फ़ायदा उठाती है, उन्हीं सीखे हैं, बाकी ये को नहीं जाते, वो सच नहीं है।
हम्म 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 उन्हीं से सीखे हैं वो। अच्छा, लेकिन वो सच नहीं है, वो सीखे हैं। अच्छा अच्छा हम्म तो आप क्यों नहीं सिखा पा रहे हैं उनको उल्टा फिर इस बार?
हम भाई अब हमारी उम्र चली गई, अब हम दौड़ नहीं पाएंगे।
अच्छा, तो नौजवान भी तो कार्यकर्ता हैं आप पार्टी में।
हम जवान से जवान से तो कर रहे हैं।
हाँ जी,
हम सीमा जागरण के सीमा जागरण मंच के अध्यक्ष भी हैं संघ के तरफ से, तो जितना हम कर पाते हैं उतना हम करते हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक करते हैं। लेकिन यहाँ हम जब किसानों से बात करते हैं तो वो एक चीज़ से बहुत नाराज़ हैं।
हाँ
हमने सुरक्षा का सवाल उठाया क्योंकि भाजपा बोलती है कि भाई सुरक्षा बड़ी है, है ना, लेकिन किसान यहाँ हमको क्या बोलते हैं कि सुरक्षा तो आप बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ तो मंत्री का बेटा ही असुरक्षित कर रहा है लोगों को, गाड़ी के नीचे रौंद रहा है, तो उसके बारे में आप क्या कहते हैं?
जी हाँ हाँ। किसी सरकार सरकार जो किसी को लाइसेंस देती है
ये तो मुद्दा होना चाहिए।
हम्म
तो वो ये ज़रूर कहती है तुम्हारी सुरक्षा के लिए है।
हम्म हम्म
आप गाड़ी से आ रहे हो, आप गाड़ी के सामने जो बीस आदमी खड़े हो जाई, आप पांच आदमी हो, तो आप उन्हें बचाने के लिए तो दाएं बाएं निकालोगे,
हम्म नहीं, वो तो खड़े नहीं थे, वो तो पैदल चल रहे थे, वीडियो आई है तो जोर से पीछे से धक्का मारते हुए गई है गाड़ी।
पैदल नहीं चल रहे। नहीं भाई साहब, क्या बात कर रहे हो आप?
हाँ, अच्छा, नहीं था ऐसे, हम गलत देखे हैं।
हाँ नहीं था ऐसा।
चलिए आप बताइए।
नहीं, आप गलत भले न देखे हो, लेकिन हम लोग नज़दीक के हैं।
हाँ, अच्छा बताइए फिर। हाँ चलिए आप बताइए।
तो अपने को बचाने के लिए तो वो आदमी कुछ से कुछ करेगा, जान बचाने के लिए भागेगा, और भागे में कोई आ गया तो हम क्या करें?
हम्म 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 हम्म
नहीं, इसकी क्रिया की प्रक्रिया चार और तो मारे गए इसमें, चार जो हैं जो भाजपा के कार्यकर्ता वो भी मारे गए।
हम्म
तो उन वो कानून उनको हाथ में लेने की आवश्यकता थी।
वो ओरिजिनल है।
रोड पे जो है कानून तो
तो वो आप तो आप कह रहे हैं, लेकिन वो तो जो एसआईटी की भी रिपोर्ट कह रही है कि पहले गाड़ी मारी और फिर उसके नाराजगी में लोगों ने,
नहीं, उसके उसमें दिखाया नहीं, पत्रकारों ने भी कुछ नहीं देखा। आगे जो उसके थे शीशे, वो शीशे टूटे थे। आगे जब पत्थर चला जो शीशे टूटे, उसके बाद जो है फिर उसकी स्पीड में गाड़ी जब गाड़ियाँ जो निकली हैं, वीडियो भी देखा हमने।
उसका भी वीडियो आया है, मतलब क्या उसका भी कौन सा वीडियो? उनका पत्थर टूटते हुए, उनका पत्थर से वो टूटते हुए शीशे।
पत्थर वो आगे से शीशा टूटा हुआ है, आगे जब अंदर से सीटा तो तब गाड़ियाँ स्पीड में निकली वहाँ से।
अच्छा, मतलब वो पत्थर,
अपनी जान बचाने के लिए आदमी कोशिश करेगा।
तो आप कह रहे हैं बचाव में मारा।
हाँ,
हम्म, बचाव में, हाँ
हाँ नहीं मारा नहीं,
जानबूझ
उसके बाद
बचाव में वो आ गए।
के मारा नहीं,
आ गए।
उसके बाद सारी विपक्षी पार्टियां उन चारों के घर गईं। जो चार थे वो भी किसी के माँ बाप थे नहीं थे, उनके घर क्यों नहीं गए आप?
हम्म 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 हम्म
उनचास लाख रुपए पैसा दिया, सर्विस दी, पचास लाख रुपए छत्तीसगढ़ से आया, पंजाब से आया, क्या आयर और जो पर्सन थे चार व्यक्ति, उनके यहाँ कोई दरवाजे झांकने गया?
वो बच्चे नहीं थे क्या?
प्रियंका गांधी गई उनके यहाँ,
हम्म तो मतलब हम्म
उसमें एक पत्रकार भी मारा गया।
राजीव राहुल गांधी गए उनके यहाँ,
हम्म, पत्रकार मतलब पत्रकार
पत्रकार क्या क्या
एक
का तो हाँ
कसूर था?
पत्रकार भी मारा गया उसमें।
नहीं, लेकिन पत्रकार के माँ बाप तो उल्टी बात बोले हैं।
हाँ
वो तो बाहर।
हाँ वो तो पलटाकार के माँ बाप तो उल्टी बात बोले हैं
बाद में पलटा गया मामला।
भाई
लेकिन वो तो बोले हैं कि भैया ये तो भाजपा के नहीं है और बल्कि ये तो उन्हीं की गाड़ी में मारे गए उसके घर वाले बोले हैं।
वो तो बाद में
भाई इसके लिए वकील बहुत इसके लिए वकील बहुत घूमते हैं।
वो तो बाद में हुआ।
कोर्ट पास जब साक्ष्य जाता है तभी वो निर्णय लेता है।
हम्म।
और यहाँ लोग होशियार उनसे कोर्ट मजिस्ट्रेट से ज़्यादा है वो साक्ष्य को तोड़ लेते हैं तो वो वहाँ उल्टा बोलने लगता है।
तोड़ लेते हैं चलिए उल्टा हो जाता है ठीक है। चलिए मुझे ये बताइए आखिर में कि आ, इस बार आपके हिसाब से सबसे बड़ी उपलब्धि इन पाँच सालों में और क्या रही है?
हाँ जी।
क्या राम मंदिर सबसे बड़ी उपलब्धि रही है? क्या सुरक्षा सबसे बड़ी उपलब्धि रही है? क्या क्या उपलब्धि रही है सबसे बड़ी? आप तीनों बताइए सब बताइए।
हाँ राम
जैसे देखिए भाजपा के वो झंडे लेकर भी आ गए। आइए आइए।
सबसे बड़ी उपलब्धि रही धारा पैंतीस ए तीन तीन सौ सत्तर ए तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए जो कि किसी पार्टियों ने आज तक उसमें हाथ नहीं डाल पाया।
हाँ आ गया।
मतलब कश्मीर का 370 हटाना सबसे बड़ी उपलब्धि ठीक है।
कश्मीर का मुद्दा रहा। उसके बाद 500 वर्ष हो गए हमारा जो है तो मंदिर अयोध्या जी का मंदिर था। 500 वर्ष से पड़ा हुआ था मामला और अन्य पार्टियाँ बीच में कोर्ट में पहुँची कि अब नहीं होना चाहिए रोक देना चाहिए इस समय इलेक्शन आ गया। हाँ, हमेशा जो आरोपी लगते रहे। वो पूरा कोर्ट के द्वारा निर्णय हुआ आज हमारा मंदिर सुरक्षित बनना है।
नहीं तो कोर्ट का निर्णय था वो सरकार को क्यों उसका क्रेडिट दे रहे हैं?
कोर्ट कोर्ट का निर्णय कोर्ट पहले भी तो था कोर्ट।
सरकार सर, सरकार का समर्थन रहा।
कोर्ट पहले भी तो था।
जो ये सरकार दोनों तरफ़ ना होती यूपी और राज वहाँ ना होती
पाँच साल से कोर्ट कोई नया थोड़ी बना कोर्ट कोई।
नहीं कोर्ट तो इंडिपेंडेंट चलता है ना।
वही कोर्ट पहले था।
कोर्ट चलता है।
या तो आप कह रहे हैं कि सरकार का कोर्ट पर भी कब्जा हो गया।
कब्जा नहीं हो गया।
नहीं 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 कब्जा नहीं।
हाँ नहीं तो क्या बोल रहे हैं आप?
भाई नहीं नहीं बोल नहीं रहे।
कैसे बोल?
देखो ये इंटरेस्ट होता है इंटरेस्ट से हम यहाँ व्यापार मंडल के अध्यक्ष
हाँ।
भाई साहब कहने
हैं।
हाँ।
मतलब कोर्ट ने जो भी आदेश किया
हाँ।
हाँ उसका सरकार ने पालन किया।
उसमें सरकार ने समर्थन करके और
समर्थन किया।
हाँ।
हाँ।
शांतिपूर्वक वो कार्य कराया जो अभी तक किसी सरकार ने ये कार्य नहीं कराया।
कार्य कराया। तो चलिए राम मंदिर और 370 आपके हिसाब से सबसे बड़ी उपलब्धियाँ।
राम मंदिर है तीन सौ सत्तर है।
सबसे बड़ी उपलब्धि तो ये है
ये
हाँ।
कि अभी दो साल कोरोना रहा इतनी जल्दी कोई किसी कोई देश और इतनी जल्दी कंट्रोल नहीं कर पाया।
हाँ।
कंट्रोल नहीं कर पाया। और सबसे बड़ी
अब इस बार यूपी में ही देख लीजिए शुरुआत कैसे हुई और आराम से सब निपट गया। इलेक्शन भी हो रहे हैं इलेक्शन नहीं होने वाले थे लोग अगर इलेक्शन नहीं हो पाए।
चलिए तो मैं
और सबसे बड़ी एक उपलब्धि हमारी ये रही है यहाँ भाजपा सरकार में कि भाजपा शासन में पाँच साल के अंदर कोई हिंदू मुस्लिम दंगा नहीं हुआ।
दंगा नहीं तो ये लेकिन 80 बनाम 20 का जो नारा लग रहा है वो ठीक है क्या?
सबसे बड़ी उपलब्धि यही रही। वो ठीक है मतलब उसको समझने का फ़र्क है ना बीस परसेंट बोला गया है जो करप्शन गुंडागर्दी लूटपाट मार धाड़ डकैती बीस परसेंट उनके लिए बोला गया। अन्य पार्टियों ने
नहीं नहीं नहीं।
अस्सी बनाम बीस का मतलब था वो नहीं।
अन्य पार्टियों ने निकाल दिया वो वो
नहीं नहीं अस्सी अस्सी नहीं नहीं।
आप खुद हंस रहे हैं आपको भी पता है वो नहीं है।
नहीं नहीं अस्सी अस्सी बना बीस का मतलब ये है कि हमारे उत्तर प्रदेश सरकार को अस्सी परसेंट सीट मिली थी।
ऐसे कैसे बात कर रहे हो? हाँ जी। अच्छा अच्छा तो वो है मतलब।
वो मतलब है।
तो हम ही गलत समझे।
नहीं।
<laughs> चलिए कोई नहीं। अब आप मेरे को आखिरी में ये बताइए आपने कहा कि पिछली बार जो आंधी तूफ़ान था इस बार थोड़ी सी हवा में रफ्तार थोड़ी सी कम हुई है।
हाँ।
कुछ तो कम हुई है अब कम हुई है ज़्यादा हुई है वो तो अब जब नतीजे आएँगे तब पता चलेगा।
तभी
कहीं बढ़ी भी है कहीं कम भी हुई है।
कहीं बड़ी भी है पिछली बार तो एक ही तरफा थी है ना?
एक ही तरफ़ था बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
तो अच्छा, तो अब ज़रा बताइए इस बार कितनी सीटें आप उम्मीद कर रहे हैं?
एक तरफा रहेगा इस साल भी।
इधर आ जाइए साहब, हमारे कैमरा पर्सन के लिए इतना मुश्किल ना करिए। हाँ हाँ, 300 प्लस पर है दावा है, ठीक है।
हम लोग तीन सौ प्लस, हाँ हंड्रेड परसेंट, हाँ दावा है पूरा, भरोसा भी है।
आपका साहब? 300 प्लस, 300 प्लस,
जी जी, तीन सौ प्लस, तीन।
जी पूरा समर्थन।
300 प्लस। हम अभी चंदन चौकी मंडी में थे। यहाँ पर लगभग जो यहाँ पर व्यापारी ज़्यादातर यहाँ पर जिनसे अभी हमारी बात हुई, गुप्ता जी भी हैं, त्रिवेदी जी भी हैं, उन्होंने सब एक ही चीज़ बोली है कि इस बार भाजपा फिर से 300 क्रॉस करेगी। थोड़ा सा माने कि इस बार आंधी में गिरावट है, पर 300 फिर भी क्रॉस करेगी। चलिए आप लोग जुड़े रहें CCA के साथ, चुनावी चर्चा अब तक आती रहेगी। शुक्रिया।